हेलो मैं फिनॉल वॉरिस how are you आज की वीडियो में बात करने वाले हैं is waking up early important for your success? क्या सुबह जल्दी उठना एकमात्र तरीका है कामयाबी के लिए? तो अगर आप भी इस बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए and please press the bell icon. आजकल आपने देखा होगा ज्यादातर जगह पे बात की जाती है कि किस तरीके से 5 AM club, 6 AM club, 4 AM club का मेंबर बनना जरूरी है अगर आप अपनी जिंदगी में कामयाब होना चाहते हैं। ज्यादातर सक्सेसफुल लोग भी हमेशा जल्दी उठते आए हैं, यानी कि early to bed early to rise जो बोला गया था उसके ऊपर कामयाब लोग काम करते रहे हैं। पर my dear friend, modern times के साथ चीजें बदल गई हैं। उस समय पे हम लोग ज्यादा देर तक रात को नहीं जागा करते थे, हमारे काम करने के तौर तरीके अलग-अलग नहीं हुआ करते थे। मगर जैसे जैसे टाइम बदलता जा रहा है, अलग-अलग रिसर्चेस सामने आ रही हैं और उन कई में से कई रिसर्चेस में ये चीज शो हो चुकी है कि हर एक व्यक्ति की प्रोफिशिएंसी अलग टाइम पर होती है। कुछ लोग ज्यादा जल्दी उठकर ज्यादा बेहतर काम कर पाते हैं और कुछ लोग रात को ज्यादा बेटर काम कर पाते हैं। तो इंपॉर्टेंट इस बात को समझना है कि आप किस समय पे उठ रहे हैं वो मायने नहीं रखता। आप जब उठे हुए हैं आप उस समय को कैसे सदुपयोग कर रहे हैं, कैसे उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, ये मैटर करता है। अगर आप सुबह जल्दी उठ के भी सारा टाइम नेटफ्लिक्स और सोशल मीडिया पे बिता देंगे तब भी उसने आपको कामयाबी नहीं देनी है। और अगर आप देर रात तक जाकर भी अपने सपनों को पूरा करने के लिए काम कर रहे हैं, वो काम कर रहे हैं जो आपके सपनों को अचीव करने के लिए मैटर करते हैं, जो आपके सपनों को अचीव करने के लिए जरूरी हैं, तब आपको कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता। So forget about at what time you are actually getting up and focus on what you are doing when you are awake. Stay safe, stay blessed, bye, take care. अगर आपने इसको वीडियो ने हेल्प को हेल्प किया है तो इसको शेयर जरूर करें। Bye, take care.